नमस्कार दोस्तों, चैनल पे आपका स्वागत है। तो आज का जो विषय है वो HMT के ऑटोमेटिक घड़ियों को मेंटेन कैसे रखें ये है। पिछली बार आपने देखा था कि मैंने चाबी वाली घड़ी पर स्पेशल वीडियो बनाया था। उसके बाद कुछ भाइयों ने रिक्वेस्ट की कि HMT के ऑटोमेटिक घड़ी पे भी स्पेशल वीडियो बनाइए, क्योंकि बहुत से लोग जो है ऑटोमेटिक घड़ियाँ लेना चाहते हैं। उनके मन में संशय है कि शायद ऑटोमेटिक घड़ियों का मेंटेनेंस बहुत ज़्यादा होता है, मतलब उन्हें मेंटेन करना ज़्यादा मुश्किल होता है। इस डर की वजह से वो बेचारे ऐसी घड़ियाँ नहीं ले पाते हैं। तो मैंने सोचा एक वीडियो बना के क्लियर कर दूँ। बहुत सी शंका है लोगों के मन में। पहली बात क्लियर करता हूँ, देखिए मेंटेनेंस बिल्कुल ज़्यादा नहीं होता। चाबी वाली घड़ी और ऑटोमेटिक घड़ी का मेंटेनेंस सेम ही है, कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं होता। कुछ पार्ट्स एक्स्ट्रा बढ़ चुके हैं, जैसे डे डेट फंक्शन आ चुका है, पीछे का एक ऑटो वाइंडिंग मैकेनिज्म एक्स्ट्रा आ चुका है। तो इसका मतलब ये नहीं है कि मेंटेनेंस ज़्यादा हो चुका है। सर्विस चार्जेस अलग अलग होते हैं, लेकिन मेंटेनेंस सेम ही होता है। और हाँ, चाबी वाली घड़ी आप चार साल में सर्विस कराते हो, इसे आप साढ़े तीन साल के आसपास सर्विस करा लीजिए। ज़्यादा प्रैक्टिकल यही है, ज़्यादा लेट मत कीजिए। अगर आप बहुत रफ यूज़ करते हो तो पहले ही सर्विस कराया करो। दूसरा, इसे पानी से बचाओ। हमेशा की तरह मैंने कहा आपको पहले भी कि चाबी वाली घड़ी हो या ऑटोमेटिक घड़ी हो, मैकेनिकल घड़ियों को पानी से दूर रखना चाहिए, ये ज़्यादा अच्छा होता है। आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। अब डे डेट जो फंक्शन है इसके थोड़े से केयर के बारे में बात करूँगा। देखिए, मैंने एक स्पेशल वीडियो बनाया है कि डे डेट चेंज करते वक्त ये गलती ना करें। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो देखिए, उसमें मैंने बहुत सारे पॉइंट्स जो है वो क्लियर किए हैं। फिर भी मैं यहाँ कुछ बातें बताना चाहूँगा। देखिए, इन घड़ियों का जो होता है ना, जब सिस्टम एंगेज होता है डे डेट को चेंज करने वाला, ऑटोमेटिक जब वो चेंज करता है रात में, आपको पता है, तो उस समय आपको कभी भी मैन्युअली डे डेट को सेट नहीं करना चाहिए। जनरली जो वो समय होता है उस पैच को कहते हैं डेंजर जोन। तो डेंजर जोन में जब घड़ी चल रही हो तो आपको मैन्युअली सेट नहीं करना चाहिए, नहीं तो गियर्स डैमेज हो जाते हैं। जो दांत होते हैं डेट के, रिंग के या डे के जो प्लेट होती है उसके, वो ख़राब हो सकते हैं। तो रात के 10 से लेके सुबह साढ़े चार पाँच बजे के बीच में आपको मैन्युअली डे डेट को सेट करने की कोशिश नहीं करनी चाहिए। घड़ी को चलने दीजिए। सुबह जब हो जाएंगे छः साढ़े छः बजे आप चाहे तो आ, सेट कर सकते हैं छः साढ़े छः के बाद। मैं कोशिश करता हूँ कि दिन में ही सब कुछ करूँ, सेट वगैरह करना जो है वो मैं कभी भी रात में नहीं करता, इसलिए मुझे कभी कोई प्रॉब्लम नहीं आया। आप कोशिश करें कि उस डेंजर जोन से बचे।
इससे फ़ायदा ही होगा आपको, क्योंकि देखिए ये मेटल के पार्ट्स है और आप जो फोर्स लगाते हो ना चाबी को खींचने में या फिर से अंदर धकेलने में, ये कोई हल्का फुल्का फोर्स नहीं होता। ये मेटल को डैमेज कर सकता है और फिर ये डैमेज जो होता है ये रिपेयर नहीं होता, इसे रिप्लेस ही करना पड़ता है। तो मैंने उस वीडियो में क्लियर किया है, आप चाहे तो वो वीडियो जाके देख सकते हैं। अब इसे डेली यूज़ में मेंटेन कैसे रखना है, तो भाई देखिए कम से कम आठ घंटे अगर आप यूज़ करते हो तो ये काफ़ी अच्छा है। इससे मेन स्प्रिंग जो है फुल वाइंड होती है। मैंने पहले बहुत सारे वीडियो में कहा है कि ऑटोमेटिक घड़ियों को कम से कम आठ घंटे अगर आप यूज़ करते हो तो मेन स्प्रिंग फुल वाइंड हो जाती है। आठ से दस घंटे के हिसाब से ही इन्हें डिज़ाइन किया जाता है कि एक जनरल जो यूज़र होगा वो आठ से दस घंटे यूज़ करेगा और उसके बाद वो घड़ी को निकाल के रखेगा, ये सोच के आपको बनाया जाता है। वैसे आप इसे चौबीस घंटों तक यूज़ कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होता। बहुत से ऐसे लोग हैं जो सिर्फ नहाने के समय घड़ी निकाल के रखते हैं, बाकी जनरली उनके हाथ में घड़ी हमेशा रहती है। ऐसे यूज़र है बहुत सारे जो फील्ड जॉब वगैरह करते हैं, जो ज़्यादातर बाहर रहते हैं, कई घंटों तक जिन्हें फील्ड पे काम करना पड़ता है, ऐसे लोगों के हाथ में आप घड़ी को लगातार देखोगे। और देखिए आप दिन भर यूज़ कीजिए, शाम को आने के बाद एक सॉफ्ट कपड़े से उसे क्लीन कीजिए, मतलब पोंछ लीजिए, फिर उसके बॉक्स में रख दीजिए, स्टोरेज बॉक्स होता है जो उसमें, या फिर आप किसी ड्रावर वगैरह में आपके घर के रख सकते हैं। उसे आपको आर्द्रता से बचाना चाहिए, क्योंकि आर्द्रता की हवा जो होती है ये बाहर से भले ही आपको ना दिखे कि ये डैमेज कर रही है घड़ी को, लेकिन अंदर ज़रूर करती है। तो बेसिक मेंटेनेंस यही है, इसमें कोई आपको ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। देखिए मैं आपको क्लियर कर दूं कि अगर आपके मन में शंका है कि भाई ये घड़ियाँ जो है आपको ज़्यादा परेशान करेंगी, तो ऐसा नहीं है। चाबी वाली घड़ी और इनका मेंटेनेंस सेम ही होता है। कोई भी संभ्रम हो आपके मन में तो आप दूर कर लीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं आता है। आप आराम से एक घड़ी लेकर यूज़ कर सकते हैं। और हाँ, जो भाई है ऐसे जो अपने दादाजी की पिताजी की घड़ी जो है रिस्टोर करना चाहते हैं, अगर वो HMT है, भले वो चाबी वाली हो या ऑटोमेटिक हो, तो आप बिना किसी संकोच के HMT के सर्विस सेंटर जाइए, वहाँ ये घड़ियाँ आराम से रिस्टोर हो जाएंगी। क्योंकि HMT के 100% पार्ट्स कंपनी की तरफ से मिलते हैं, अभी भी मिलते हैं। घड़ी के जो पार्ट्स है उसका प्रोडक्शन बहुत बड़े पैमाने पर होता है, आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। और HMT जो है वो रीज़नेबल प्राइस में रिस्टोर हो जाती है। ये मैं इसलिए क्लियर कर रहा हूँ कि मैं बहुत सी घड़ियों को रिस्टोर करवा चुका हूँ, सिर्फ HMT ही नहीं बल्कि ऐसी दुर्लभ घड़ियाँ जिनके पार्ट्स ढूंढने में कई बार महीने महीने लगते हैं। ये घड़ी जो है HMT की घड़ियाँ, ये ये बहुत ज़्यादा प्रैक्टिकल है। इनको आप, आपको ऐसा शुरू में लगेगा कि आप ज़्यादा खर्चा कर रहे हो, लेकिन वो जो भी आप खर्चा कर रहे हो वो उस घड़ी के लायक है। क्योंकि एक बार आप HMT को रिस्टोर करा लेते हो तो आपको अगले पंद्रह बीस साल तीस साल कोई टेंशन नहीं होता। ये घड़ियाँ जो है वो बहुत रिलायबल है, इनकी एक्यूरेसी भी काफ़ी हद तक अच्छी होती है। आपको सर्विस सेंटर में, अथोराइज सर्विस सेंटर में ही सर्विस करानी चाहिए। मेरी रिक्वेस्ट यही होती है, बहुत से लोगों को मैं वही कहता हूँ, क्योंकि वो लोग हैंडल काफ़ी अच्छा करते हैं। दूसरा, उनके पास बहुत सारे इक्विपमेंट्स होते हैं, जैसे उनके पास माइक्रोस्कोप होता है पार्ट्स को चेक करने के लिए, क्योंकि वेयर एंड टीयर चेक करना बहुत ज़रूरी होता है माइक्रोस्कोप के नीचे।
और उनके पास टाइम ग्राफर होता है, उनके पास बहुत से इक्विपमेंट्स होते हैं तो इसलिए कोशिश करें कि ऑथराइज सर्विस सेंटर में ही जाया करें। और घड़ियों को जो है वो लंबे समय तक बंद नहीं रखना चाहिए। पहले भी मैं बहुत सारे वीडियो में आपको बोल चुका हूँ, अभी भी कहूँगा कि लंबे समय तक बंद रखना ही मेजर प्रॉब्लम देता है आपकी घड़ियों में। बहुत से ऐसे लोग हैं जो घड़ियाँ एक बार रिस्टोर करा लेते हैं, फिर उसे लगभग पाँच छः महीने यूज़ करेंगे, उसके बाद एक बार वो ड्रावर में जाकर रख देंगे, उसके बाद छः सात आठ महीने दस महीने वो उस घड़ी को देखते ही नहीं है, जो सही नहीं है। हफ्ते में एक बार कम से कम उससे चाबी देख रखिए। HMT की जो घड़ियाँ होती है ऑटोमेटिक, उनमें चाबी दी जा सकती है। मेरे पास ऑटोमेटिक घड़ियों के वाइंडिंग मैकेनिज्म का स्पेशल वीडियो है, मेरे जानकारी वाले वीडियो के प्लेलिस्ट में आप जाकर देख सकते हैं। आपको मैंने स्पेशल एक प्लेलिस्ट बना के दी है अभी, आप उसे मेरे वो वीडियो आप चेक कर लीजिए जानकारी वाले, आपको बहुत सारी जानकारी मिलेगी अलग अलग घड़ियों की, किसमें होता है किसमें नहीं होता है। तो ज़्यादा कोई आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। हफ्ते में एक बार चाबी देकर भी आप घड़ी को रख सकते हैं, बस उसे वर्किंग में रखिए हफ्ते में एक बार तो कम से कम, तो आपको ज़्यादा कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। तो बस यही था आज का वीडियो, कोई ज़्यादा बोर नहीं करने वाला हो, ज़्यादा लंबा वीडियो बनाया मतलब नहीं है। उम्मीद है कि आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, नए हैं तो सब्सक्राइब करें और वीडियो शेयर करें ऐसे लोगों को जिन्हें ऑटोमेटिक घड़ियाँ लेने की इच्छा है लेकिन वो इस डर की वजह से नहीं ले पा रहे कि शायद ये घड़ियाँ जो है मेंटेनेंस में काफ़ी हद तक हेवी है। तो ऐसा नहीं है, आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। अपना ख्याल रखिए, बाय।